हेलो स्टूडेंट्स, तो देखिए EPFO की इंग्लिश हम आपको बता रहे हैं, इससे पहले भी हम आपको बता चुके हैं। तो इसमें क्या है, EPFO में ट्वेंटी क्वेश्चन, जैसे आपको पता भी है, ट्वेंटी क्वेश्चन इंग्लिश के आएंगे, ठीक। इन ट्वेंटी क्वेश्चन की प्रैक्टिस हम आपको करा रहे हैं कि क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जा सकते हैं, ठीक। तो चलिए हम, अगर आपने फिल किया है ये फॉर्म तो ये ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है, ठीक। चलिए इसमें आपकी वोकैब में वोकैब आती है, सिनोनिम आते हैं, एंटोनिम होता है, फिलर, चार चीज़ें हमने देखिए हेडिंग में भी दी हैं, ठीक। ये आपकी इतनी पूछी पूछे जाते हैं। चलिए ट्वेंटी क्वेश्चन को प्रैक्टिस करेंगे हम, इसी प्रकार से आपके क्वेश्चन आएंगे, बिल्कुल यही तो नहीं मिलेंगे लेकिन आइडिया आपको हो जाएगा, ठीक। इसमें से कुछ ये इसमें से क्वेश्चन कुछ मिल भी सकते हैं, हुँ? चलिए तो देखिए पहला क्वेश्चन है आपका फिलर पे आधारित है। क्या है देखिए, nobody believed, nobody believed Ram at first, किसी राम का किसी ने विश्वास नहीं किया, एट फर्स्ट साइट, पहली बार में राम का किसी ने विश्वास किया, but he to be right, लेकिन वह बाद में सत्य साबित हुआ। तो क्या होगा, came out, carried out, work out की टर्नड आउट। फ्रेजल वर्ब दिए हुए हैं आपको, फ्रेजल वर्ब भरने हैं इसमें। तो क्या होगा देखिए, कम आउट, कम आउट का मतलब होता है, आप ना नोट कर लीजिए, ठीक। कम आउट का मतलब होता है रिजल्ट या एंड, कोई चीज़ रिजल्ट को प्राप्त हो या एंड हो उसका, तो बोलेंगे उसको कम आउट, ठीक। सेकेंड सेकेंड ऑप्शन क्या है, कैरी आउट। कैरी आउट का मतलब होता है आदेशों का पालन करना, ठीक, पालन करना, ठीक। कम आउट एंड है, रिजल्ट है, कर पालन करना है। वर्क आउट, वर्क आउट का मतलब होता है उपाय खोजना, फाइंड the solution, find. और टर्नड आउट का अर्थ होता है to be found true, to be found, ये पता चलना। क्या होता है, टर्नड आउट का मतलब होता है पता चलना, तो पता चलना ये है। चारों फ्रेजल वर्ब के हमने आपको अर्थ बता दिए। तो अब इस आधार पे तो देखिए ऐसा हो सकता है ना, but he turned out to be right, लेकिन पता चला कि बाद में पता चला कि वो सही था, तो ये आपका क्या हो जाएगा कि वो सही था, तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, चार नंबर का हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगला, how are you space in your new job, are you enjoying it. तो आप कैसे हो अपने नई जॉब में, क्या आप मज़ा ले रहे हो? तो किसका अर्थ है, कीप कीप ऑन और कीप ऑन गोइंग ऑन, ये दोनों का अर्थ लगभग होता है continue, to start continue, to start doing something, कुछ भी करते करना, ठीक, उसके लिए आता है। तो गेटिंग ऑन, गेटिंग ऑन का मतलब होता है किसी खास तरीके से प्रगति करना, perform made progress in space, किसी खास तरीके से प्रगति करना। और कैरी ऑन, कैरी ऑन माने होता है, कैरी ऑन का मतलब होता है कि कंटिन्यू इन एनी टास्क, जारी रखना। लगभग तो carry on, go on, keep on, इन सब का लगभग एक ही अर्थ है। तो हाउ आर यू स्पेस के बाद होगा गेटिंग ऑन, कैसी आप प्रगति कर रहे हो। गेटिंग ऑन का मतलब होता है perform make progress in specified field, ठीक, कैसा आप परफॉर्म कर रहे हो अपनी फील्ड में, perform make progress in make progress in any field, progress in any field. तो आप कैसे हो अपने फील्ड में, आप कैसे प्रगति कर रहा हो, तो कहेंगे गेटिंग ऑन। चलिए अगला क्या है, अगला देखेंगे थर्ड नंबर का, वी स्पेस लिव, स्पेस दिया है, we live space a tower block, our part compartment is on the fifteen port, हम फिफ्टीन फ्लोर है। इसमें क्या होगा, वी लिव, हम रहते हैं कहाँ पर, इन ए टावर ब्लॉक की एट ए टावर ब्लॉक, क्योंकि एबव और ओवर को तो ऐसे कट जाएगा, इन और एट में से बताना है आपको। तो आपको पता है छोटे स्थानों के लिए एट का प्रयोग होता है, तो we live at a tower block, ठीक, हम टावर ब्लॉक में रहते हैं, ठीक। अगर कोई बड़ी जगह है तो वहाँ के लिए इन आता है, जैसे आई लिव इन लखीमपुर, ठीक, आई लिव एट पतरासी आएगा, या किसी ब्लॉक का नाम है, हम्म, आ, किसी अपार्टमेंट का नाम है तो वहाँ के लिए एट का प्रयोग होगा। तो यहाँ आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, एट होगा, ठीक। इन लगा देंगे तो वही होता है ना, इन बड़े स्थानों के लिए प्रयोग होता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका फोर्थ नंबर का, we we were going to apply for job and then you you decided not to, so तुमने पहले अप्लाई किया जॉब के लिए, अब सोच रहे हो ऐसा नहीं करना है, सो what, सो what के बाद क्या होगा, कौन सा फ्रेजल वर्ब भरेंगे, पुट यू ऑफ होगा। ऑप्शन क्या होगा, put you off. Put you off का मतलब होता है क्या ऐसा होना जिसके कारण इंटरेस्ट या उत्साह कम हो जाना। पुट यू ऑफ का मतलब ऐसा कुछ होना जिसके कारण पुट ऑफ, ठीक, हम लिख दे रहे हैं फिर से बता देना आपको, पुट ऑफ उत्साह या जोश कम हो जाना, ये ऑप्शन सही होगा आपका। इसके अलावा पुट आउट का मतलब होता है किसी मुसीबत या समस्या में फंस जाना, ठीक। टर्न ऑफ, टर्न का मतलब होता है कि बोरिंग फील करना। टर्न यू अवे का मतलब होता है कि इनकार कर देना, तो पुट यू ऑफ हो जाएगा। पुट यू ऑफ का अर्थ इंटरेस्ट या रुचि उत्साह का कम होना। अगला देखें, नियर, नियरेस्ट मीनिंग बतानी है आपको, सिनोनिम बताना है। सिनोनिम किसका बताना है? इसका बताना है रिलुक्टेंट। रिलुक्टेंट, रिलुक्टेंट का क्या अर्थ होता है? देखिए बिना इच्छा के होता है, ठीक। जब कोई बिना मन से पढ़ाई करता है, बिना मन से कोई काम करता है तो रिलेक्टेंट बोलते हैं। अनविलिंग जिसको बोलते हैं अनविलिंग, हम्म, बिना इच्छा, ठीक। विल माने इच्छा भी होता है, तो अनविलिंग माने अनिच्छुक, ठीक। तो अनिच्छुक का बिना इच्छा, इसका मत, इसका क्या होगा सिनोनिम? इसका होगा ईगर माने उत्सुक, फर्वेंट माने जोश या उत्साह होता है, ठीक। ये और इसका होगा डिसइंक्लाइंड। डिस, डिस छूट गया है, डी आई एस छूट गया है। डिसइंक्लाइंड का मतलब होता है जिस चीज़ में रुचि ना हो। इंक्लिनेशन, इंक्लाइन का मतलब होता है किसी तरफ, किसी चीज़ की तरफ झुकाव, और डिसइंक्लाइंड मतलब किसी तरफ झुकाव ना होना, कोई रुचि ना होना। तो रिलेक्टेंट का क्या हो जाएगा? डिसइंक्लाइंड होगा। अगला है रिप्रीमांड, देखिए दिया हुआ है, हम पूरा वाक्य नहीं पढ़ रहे हैं, हम अंडरलाइन उसको करे दे रहे हैं। इसका रिप्रीमांड, रिप्रीमांड का क्या होगा? ठीक, रिप्रीमांड का सिनोनिम सेम वर्ड क्या होगा? ये होगा आपका एडमोनिश्ड। क्या होगा? एडमोनिश। एडमोनिश माने होता है डांटना, रिप्रीमांड माने होता है फटकार लगाना, ठीक। स्कोल्ड, स्कोल्ड तो हल्का वर्ड है, स्कोल्ड माने डांटना, रिप्रीमांड फटकार लगाना, डांटना, दोनों का ही करते हैं। रिप्रीमांड है, एडमोनिश है, ठीक। एक वर्ड होता है चाइड, इसका मतलब भी होता है डांटना, फटकार लगाना। तो एक्सटोल का, एक्सटोल्ड का मतलब होता है कि बहुत अधिक उत्साह के साथ प्रशंसा करना, ठीक। और परपोर्टेड का मतलब होता है बहाना करना, प्रीटेंड बहाना करना। रिक्वायर माने जो आवश्यकता होना। सभी के अर्थ हम आपको बताए दे रहे हैं, ठीक। वर्ड्स अच्छे से तैयार हो जाए ज़्यादा से ज़्यादा आपके। अगला क्या है? एसेट दिया हुआ है, संपत्ति। For Gandhi ji India religious and linguistic diversity was, Gandhi ji के लिए भारत की धार्मिक और भाषायिक विभिन्नता तो है वो एक संपत्ति है। तो एसेट माने होता है संपत्ति। इसका कौन सा सिनोनिम है? संपत्ति का कौन सा दिया हुआ? संपत्ति का सबसे नियरेस्ट कौन सा हो जाएगा सिनोनिम? ऑब्लिगेशन नहीं होगा, ठीक। एट्रीब्यूट भी नहीं आ रहा है, री इन्फोर्समेंट, री इन्फोर्समेंट भी नहीं है। तो क्या होगा इसका? हो जाएगा लाभ, लाभ है, एडवांटेज। गांधी जी के लिए एक लाभ के समान है, ठीक। तो एसेट का मतलब हो जाएगा लाभ, लाभ की तरह ये भारत की अनेक धर्म होना और अनेक भाषाएँ होना ये लाभ की तरह है। लाभ, लाभ को जोड़ा गया इससे, किससे? एसेट से। तो ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा, ठीक। अगला अगला देखिए सिनोनिम क्या है, है हिस्टेरिकल। हिस्टेरिकल है H Y S T E R I C L. Hysterical, hysterical same word meaning बताना है आपको। तो हिस्टेरिकल का हो जाएगा अर्थ, ये हो जाएगा जो चीज़ देखिए बरसर्क होगा एक, बरसर्क और हिस्टेरिकल का अर्थ क्या होता है, जो चीज़ अनकंट्रोल्ड है, अव्यवस्थित है, अनकंट्रोल्ड है, उसके लिए होता है बरसर्क। जो बहुत ज़्यादा गुस्से में हो, उत्साह में हो, उसके लिए बरसर्क प्रयोग करते हैं, ठीक। उत्साह, अत्यधिक उत्साह है, जोश है, गुस्सा है, उसके लिए बरसर्क और हिस्टेरिकल दोनों का एक ही अर्थ है, सिनोनिम है। तो चलिए हमने आपको वर्ड बताए, फिर से हम पढ़ा रिवीजन कर लेते हैं। देखिए रिलेक्टेंट बताया, बिना इच्छा, इसका सिनोनिम डिस इंक्लाइंड, बिना बिना इच्छा ये भी है। रिप्रीमांड डांटना, एडमोनिश डांटना। अगला है एसेट, संपत्ति, एडवांटेज है। हिस्टेरिकल का मतलब बरसर्क हो जाएगा, बरसर्क बताया ना, अत्यधिक जोश या उत्साह, किसी चीज़ के लिए, बात के लिए अत्यधिक नाराजगी, ये होता है। जैसे बिजली के दाम बढ़ जाए तो पब्लिक बहुत बरसर्क हो जाएगी, ठीक। अब अगला कौन सा देखिए, अब क्या है, अब आपका अपोजिट पूछे गए हैं, ठीक। अपोजिट थोड़ा सा ब्लर आया है, प्रोफाउंड दिया है। प्रोफाउंड क्या है, प्रोफाउंड, प्रोफाउंड का क्या अर्थ होता है, इसका अपोजिट बताना है आपको, ठीक। तो प्रोफाउंड का हो जाएगा आपका अर्थ, प्रोफाउंड का अर्थ होगा वेरी ग्रेट है, कीन है, शोइंग ग्रेट नॉलेज, जिसको जो बहुत ज़्यादा, teacher was a profound man, मतलब टीचर ऐसे व्यक्ति थे जो प्रोफाउंड मैन थे, तो उनमें बहुत जोशीले थे, बहुत बहुत महान थे, बहुत उत्सुक थे, बहुत अपना नॉलेज से भरे हुए थे, सिंसियर थे, विद्वान थे। कई चीज़ें हैं ना प्रोफाउंड में, कई चीज़ें आएंगी, जो बहुत उत्साही हो, जो जिसमें बहुत ज़्यादा नॉलेज हो। प्रोफाउंड में कई चीज़ें हैं, नॉलेज भी है, वो विद्वान भी है, उत्साह भी है उसमें, बहुत कीन है, बहुत उत्सुक है किसी चीज़ के लिए, तो उस टीचर वाली क्वालिटी का प्रोफाउंड मैन कहेंगे उनके लिए। तो प्रोफाउंड का क्या हो जाएगा अपोजिट, सुपरफिशियल दिया हुआ डी, सुपरफिशियल माने बेकार, व्यर्थ, जिसपे कोई दम ना हो, व्यर्थ का। अच्छा अगला है रीडेबल, रीडेबल दिया हुआ है, रीडेबल का क्या हो जाएगा, जिसको पढ़ा जा सके, इसका अपोजिट होगा इलिजिबल, मतलब जिसको पढ़ा ना जा सके। ये होगा आपका तीन option number option. Steadfast, steadfast का मतलब इरादों का पक्का, ठीक। स्टीड फास्ट दृढ़ इच्छा शक्ति वाला हो, जो वफादार हो, जो विश्वसनीय हो, उसके लिए स्टीड फास्ट होता, होता है। लॉयल है, फेथफुल है, उस स्टीड फास्ट का अर्थ लॉयल वफादार, फेथफुल वफादार, विश्वसनीय है। हाँ? तो स्टीड फास्ट में तीन चीज़ें होती हैं। स्टीड फास्ट जो होगा वो वफादार होगा और विश्वसनीय होगा। इसका अपोजिट होगा आपका क्या होगा, इसका होगा अनरिलायबल, चार नंबर का, ठीक। और अगला है आपका टेम्पेस्टुअस, टेम्पेस्टुअस का मतलब जो बहुत ज़्यादा वायलेंट हो और उत्साह से भरा हो, वायलेंट। टेम्पेस्टुअस का तो अर्थ हो जाएगा, हमने बताया ना, वायलेंट होगा, वायलेंट होगा, जो बहुत उग्र हो उसको कहेंगे टेम्पेस्टुअस। और इसका अपोजिट हो जाएगा जो बहुत शांत हो। बारहवें का क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अपोजिट बताना ना, टेम्पेस्टुअस और वायलेंट आप समझ लो कि सिनोनिम है, अपोजिट है, अपोजिट क्या हो जाएगा? काम हो जाएगा, शांत। चलिए पांच फिलर देख लिए, पांच हमने आपको बता दिए सिनोनिम एंटोनिम, अब पांच देखेंगे इनकरेक्ट वाले वाक्य, ठीक। अगला क्या है? बुद्धिस्ट, बुद्धिस्ट टीचर्स, बुद्धिज्म सिखाता है दैट फ्रीडम डिजायर्स, कि फ्री फ्रॉम डिजायर्स, कि इच्छाओं से मुक्ति होना, lead will lead to escape suffering, इच्छाओं से मुक्त होना हमको मुसीबतों से आज़ादी देगा, कष्टों से आज़ादी होगा देगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगी गलती? तो पहले देखिए ना, टीचर्स है ना इधर, बुद्धिज्म में सिखाता है, तो इसके लिए यहाँ पर होगा द फ्रीडम फ्रॉम डिज़ायर्स, ले जाएगा नहीं, जो ये यूनिवर्सल बात है, जो यूनिवर्सल बात होती है उसके लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस प्रयोग होता है। इसमें क्या है यूनिवर्सल बात? उसमें यह है कि बुद्धि, बुद्धिज्म हमको ये सिखाता है कि अगर हम इच्छाओं से आज़ाद हो जाते हैं, हो जाएंगे नहीं, अगर हम इच्छाओं से आज़ाद हो जाते हैं तो हमारी कष्टों से हमको मुक्ति मिलेगी। तो इसके लिए यूनिवर्सल ट्रूथ यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में आएगा, विल लीड नहीं आएगा, ठीक। नेक्स्ट क्या है? This hardly won liberty was not to be lightly abandoned. ये मेहनत से कमाई, कमाई गया क्या आज़ादी, इसको हल मतलब आसानी से नहीं छोड़ देना, ठीक। तो हार्डली नहीं वॉन, देखो वो होता है हार्ड, हार्डली है ना, हार्डली होता है आपका एडवर्ब है, हार्डली। हार्डली माना होता है निगेटिव, मतलब नहीं, लगभग नहीं, हार्डली का मतलब होता है नहीं लगभग, ठीक। तो, तो दिस हार्ड वॉर क्या होगा, यहाँ हार्ड नहीं, हार्डली नहीं होगा, hard. This hard won liberty मतलब मेहनत से कमाई गई स्वतंत्रता, परिश्रम से कमाई गई स्वतंत्रता। तो हार्डली नहीं में, तो आप यहाँ पे क्या लगाएंगे, हार्डली नहीं लगाएंगे, हार्ड लगाएंगे, ठीक, क्योंकि हार्डली का अर्थ ही कुछ और हो जाएगा। तो हार्डली और हार्ड दो अलग शब्द हैं। अगर आपको, अ, मेहनत से कहना है, मेहनत से, तो आपको हार्ड कहेंगे। जैसे आप कहते हैं ना ही वर्क्स हार्ड, तो वह मेहनत से पढ़ता है, ठीक है, मेहनत से पढ़ता है। तो अब This hard won, मतलब मुश्किल से कमाई गई। अगला क्या है, अगला क्या है इनकरेक्ट वाला, my friend said he never remembered having read a क्या मेमोरेबल बुक, ये दिया हुआ है। इसमें क्या होगा, इसमें फिफ्टीन नंबर में, तो इसमें होगा आपका दो नंबर जो दिया हुआ है, my friend said he does not remember, ठीक है, यहाँ पर होगा ही डज not remember, तो इसमें आपका ये ही डज not remember हो जाएगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात इसमें भी होगा he does not remember having a memorable book, option number दो। अच्छा, अगला क्या होगा, अगला देखिए, with a, with a population of over one million India stand a second most of the populous country. India is, यहाँ से आप बताइए क्या होगा, India is second most populous country in the world after China. इसमें बताना क्या होगा, एरर इसी में है। जो नंबर होते हैं ना, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, तो इनसे पहले हमेशा क्या लगता है, दा लगता है। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा द सेकेंड, ठीक, India is the second. Error कहाँ पे है, नंबर टू में है। चलिए अब हम कुछ देखेंगे, आपको बताएंगे कुछ फ्रेजल वर्ब, हाँ, ईडियम फ्रेज भी आते हैं ना, तो ईडियम बताएंगे कुछ ईडियम फ्रेज जो आते हैं। चलिए क्या दिया हुआ है, to live in a fool's paradise. क्या दिया है, to live in a fool's paradise. इसका अर्थ क्या होगा, क्या होगा इसका, इसका होगा टू, ये है number two, to be feel happy and satisfied and believe there are no problem, मतलब मूर्खता के संसार में रहना, ठीक, पैराडाइज माने स्वर्ग होता है, मूर्खता संसार में रहना मतलब इस चीज़ को समझना कि सब कुछ सही है, कितना भी खराब स्थिति हो, उस, मतलब अपनी स्थितियों को इग्नोर कर देना, ठीक, तो अपनी स्थितियों को, अपनी परिस्थितियों को इग्नोर कर देना तो फूल पैराडाइज है, क्योंकि स्थितियां और परिस्थितियां तो वही रहेंगी, आपने इग्नोर कर दिया है तो क्या है, समय परिस्थितियां तो वही हैं, आप भूल जरूर गए हैं उसको, इग्नोर जरूर कर रहे हैं, तो दो नंबर का होगा। फूल पैराडाइज का मतलब अपनी स्थितियों परिस्थितियों को बिल्कुल इग्नोर करना। A rotten elephant an apple, a rotten apple लिखा दिया है, तो ए रॉटन एप्पल का क्या अर्थ होगा, ए रॉटन एप्पल का होगा one bad person in a group of good people. एक खराब चीज़ अच्छे लोगों के बीच में खराब चीज़ कहेंगे क्या, a rotten apple. To vote with one feet, to vote with one feet, इसको देखिए, to vote with one feet, इसका ऑप्शन क्या होगा, ये है to express a particular opinion, अपनी एक विशेष राय रखना, इसके लिए होगा to vote with your feet, ठीक। Indicate an option by being present या एब्सेंट। तो नेक्स्ट और लास्ट है आपका वर्बल डायरिया। वर्बल डायरिया क्या है? वर्बल डायरिया, वर्बल में आपको होता है ना मौखिक, मौखिक को मालूम होगा, डायरिया भी आपको मालूम है। तो मौखिक डायरिया क्या है? To be sick, to be to talk too much, to be in difficult situation, to be a good orator. Verbal diarrhoea का मतलब कोई बहुत ज़्यादा बात करे, टू टॉक टू मच, तो उसका डायरिया कैसा हो गया है, डायरिया बदहजमी कैसी हो गई उसको, ठीक। उल्टी दस्त की शिकायत क्या हो गई है उसको, उल्टी दस्त की शिकायत है वर्बल के, मतलब बहुत ज़्यादा बोलता है वो, तो दो नंबर ऑप्शन इसमें सही होगा आपका, ठीक है। तो विद्यार्थियों इसी तरह से सीखते रहिए। EPFO में, EPFO में क्या है, आप आराम से क्रैक कर लेंगे एग्जाम, कोई बहुत हाई साउंडिंग वर्ड्स नहीं आता है, ठीक। वोकैब के लिए आप हमारी वोकैब प्लेलिस्ट देख सकते हैं, और साथ में इसमें जो प्रैक्टिस करा रहे हैं ये भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी, ठीक है। तो अपना सिनोनिम तैयार कर लीजिए आप, ठीक, मीडियम रेंज के, बहुत हाई साउंडिंग नहीं। और एंटोनिम है, हाँ, और ईडियम देखिए आ रहे हैं एग्जाम में, ठीक, आई सिनोनिम एंटोनिम ईडियम है, और करेक्ट इनकरेक्ट वाले वाक्य, करेक्ट इनकरेक्ट, करेक्ट इनकरेक्ट पढ़ के सर सॉल्व करना सीखिए। जितना अच्छा आप स्कोर कर लेंगे आपकी संभावना ज़्यादा होंगी परीक्षा बीट करने की, ठीक। फिर मिलेंगे, नमस्ते।